राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव इलेक्टोरल वोटों की काउंटिंग में एक तरीके से ट्रंप पीछे नजर आ रहे हैं। डेमोक्रेट उम्मीदवार बाइडेन को एक सौ इकतीस इलेक्टोरल वोट मिले हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप को अंठानवे इलेक्टोरल वोट मिले हैं। जीत के लिए पाँच सौ अड़तीस में से दो सौ सत्तर इलेक्टोरल वोट की दरकार है, लेकिन कौन बाजी मारता है वो देखना बहुत ज्यादा दिलचस्प होगा। लेकिन फिलहाल शुरुआती रुझान ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं ट्रंप पीछे चल रहे हैं। अगले चार सालों तक दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्र अमेरिका की सत्ता किसके हाथों पर रहेगी, इसकी पर टिकी है पूरी दुनिया की नजर। क्या एक बार फिर से ट्रंप की वापसी होती है या फिर बाइडेन जीतते हैं, ये देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। अमेरिका के दिल में आखिरकार है क्या, लेकिन फिलहाल आपको ये बताएं कि जो इलेक्टोरल वोट की जो काउंटिंग हो रही है उसके हिसाब से एक तरीके से ट्रंप जो है वो इस वक्त पीछे चल रहे हैं। अमेरिका की फर्स्ट लेडी मेलानिया ट्रंप ने फ्लोरिडा के पाम बीच इलाके में वोट कास्ट किया है। साथ ही साथ दो हज़ार सोलह के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार रही Hillary Clinton ने अपने पति पूर्व राष्ट्रपति बिल क्लिंटन के साथ वोट कास्ट किया है। दो तस्वीरें इस वक्त आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। हालांकि अमेरिका में पहले अर्ली वोटिंग भी हुई थी जिसमें भी लोगों ने अपना वोट कास्ट किया, लेकिन फिलहाल लोग पहुंच रहे हैं और वहां पर वोट कास्ट कर रहे हैं। अमेरिका में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव, ये आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। इलेक्टोरल वोटों की काउंटिंग में अभी ट्रंप पीछे नजर आ रहे हैं। हालांकि ये बहुत जल्दबाजी होगी, इंतजार करना होगा कि आज जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है, जैसे जैसे काउंटिंग आगे बढ़ती है तब क्या नजर आता है, क्योंकि पाँच सौ अड़तीस में से दो सौ सत्तर इलेक्टोरल वोट जरूरी है। अमेरिका आखिरकार किसे चुनता है, किसे मौका मिलता है, क्या एक बार फिर से ट्रंप को चुना है वहां की आवाम ने, वहां की जनता ने, ये भी देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो दिन भर हमारी महाकवरेज लगातार जारी होगी, हर हलचल आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन।